हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अड्डा 24/7 के शानदार आईएएस प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है रुद्र गौतम और आज के इस लेक्चर में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं प्लांट से रिलेटेड बहुत से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और साथ ही साथ में उनका डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी आपको मिलेगा। यदि आप चाहेंगे कि पादप से रिलेटेड सर और भी प्रश्न करवा दीजिए डिटेल में तो वो भी हो जाएंगे, लेकिन आप कमेंट में जरूर बता दीजिएगा। मैं चाहता हूं कि आपको वो सभी डेप्थ, वो सभी डिटेल में पढ़ाया जाए ताकि आप लोग बहुत अच्छे से चीजों को कर पाए। So very good evening to all of you. मैं चाहता हूं कि एक बार आप सभी लोग लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आईएएस ड्रीम, कुलदीप, आशु, कौशल और कुलदीप, सभी का स्वागत है। Welcome you all guys. तो हम लोग सबसे पहले कुछ बेसिक बात कर लेते हैं, तब तक आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए अलग-अलग ग्रुप्स में। ये एक ऐसी क्लास है जिसमें हम लोग पढ़ते हैं एमसीक्यूज, और ये एमसीक्यूज आपके जो 26 मई का पेपर होगा ना, उसमें मैं आपको अभी शुरुआत जनरल science से करवा रहा हूं। उसके बाद में मैं आपको टेक्नोलॉजी के कॉन्सेप्ट वाले पार्ट, करंट अफेयर के पार्ट, एनवायरमेंट इकोलॉजी उसके करंट अफेयर्स वाले सभी पार्ट, मतलब एग्जाम आते आते you will prepared holistically. Even mains के लिए आपको फैक्ट के तौर पे भी आपको बहुत स्ट्रांग फाउंडेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो डेली रात में 10 बजे क्लास आती है, आप लोग जुड़ना ना भूलें डेली। ये हमारे वो टॉपर्स है और सबसे खास बात है you can be among these topper. आप लोग जो हैं, ये जो बैच है हमारा जो कल फर्स्ट ऑफ नवंबर से स्टार्ट होने जा रहा है, फर्स्ट ऑफ नवंबर से ये बैच स्टार्ट होने जा रहा है आपका। तो आप लोग क्या करेंगे, Y five eight three coupon code का प्रयोग करके आप लोग इस बैच में आज ही एनरोल हो जाइए। आज ये प्राइस कम है, 8700 में आप लोगों को ये बैच मिल जाएगा, ठीक है। तो यहां पर हमारे सभी जो हम लोग फैकल्टी मेंबर्स हैं वो अमोल सर और सुनील सर मेंटोरशिप में होंगे, आपको कंप्लीट प्रिपरेशन करवाई जाएगी, नोट्स, मटेरियल, ई बुक सब कुछ होगा। और आप यदि बहुत अच्छे से कवर करना चाहते हैं तो लेजेंडरी महापैक है, इसमें रिजल्ट ओरिएंटेड बैच, परिणाम, super fast batch, I Q I P gold और सभी बैचेस एक जगह पर है। ये हमारा लेजेंडरी महापैक है, तो आप इन सब में एनरोल कर सकते हैं। अड्डा 24/7 के ऐप पर जाएंगे तो ये सभी बैचेस आपके लिए होंगे। यहां पर आप लोग एक बात याद रखेंगे, कूपन कोड Y five eight three ये आपको यहां पर दिया हुआ है और आप इसकी मदद से ऑप्शनल के बैचेस का भी चुनाव कर सकते हैं, जिसमें भी आपको ऑप्शनल में एनरोल करना है। और ये वो स्टेट पीसीएस के महापैक हैं, तो स्टेट सिविल सर्विसेज में महापैक पर ही फोकस करना, ठीक है। महापैक से आपको ज्यादा अच्छी क्लासेस मिल जाएंगी, पहले के रिकॉर्डेड वीडियोस 5 से 10 गुना ज्यादा फायदा मिल जाएगा स्टेट पीसीएस के बैचेस की तुलना में महापैक से, तो आप महापैक को ही परचेस कर लेना। सो राधा कश्यप बोल रही हैं, बहुत दिनों बाद मेरी क्लास लाइव देख रही हैं बेटा, थैंक यू सो मच। और राधा कश्यप, निर्मल, कौशल, रजनी, यूनिक स्टार, शुक्ला, अन्नू अय्यर, नमस्ते यार सभी को, बहुत सारा प्यार। एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए ना please, it's a humble request to everyone of you. Now you know well in the previous segment what we had discussed. हमने पिछले लेक्चर में अदरक के बारे में बात की थी, आपको याद आ रहा है? सर कोई भी कोचिंग प्राइस ऐसा नहीं रखते जो 8000 नहीं होता ना, 6000 होता है कोचिंग का। नहीं समझा भाई मैं आपकी बात, आपकी बात नहीं समझा। अदरक, ginger is an example of, तो हमने आंसर इसके ऊपर पढ़ा था कि जिंजर जो है ये एक मॉडिफाइड स्टेम है, ये एक संशोधित तना है। Good evening everyone, good evening everyone. Kuldeep, आपको सबसे पहले हमने बात कर ली है। कुलदीप, आप इतनी बातें इमोशनली क्यों दिल पे लेते हैं? आप एक बार वीडियो में बैक होके जाइए। थैंक यू यार भाई, वीडियो में बैक होके जाइए। कुलदीप, आपका नाम लिया है सबसे शुरुआत में लिया, आप लेट हो गए है ना। सो गुड इवनिंग एवरीवन। ज्यादा इमोशनली दिल पे मत लिया करो बातों को, मैंने ऑलरेडी आपका नाम ले लिया है, है ना। रूपांतरित तने, मॉडिफाइड स्टेम पर बात कर लेते हैं। देखिए यहां पर ये तो बात ठीक है, लेकिन आपको मैं बहुत सारी चीजों को सिखाना चाहता हूं। C is the correct answer, but कल की क्लास में मुझे आपको एक बहुत अच्छी बातें बतानी थी। ये टॉपिक देखिए कितना इंपॉर्टेंट है, है ना। इस प्रकार का कोई भी प्रश्न, है ना, इस प्रकार का कोई भी प्रश्न आ जाएगा आपके लिए, ये, ये जो है इस, इस कंटेंट से आपको समझ में आ जाएगा। देखिए यहां पर जो मॉडिफाइड रूट है, जो परिवर्तित तने हैं, तो यहां पर जो बीट रूट होता है, बीट रूट का मतलब क्या होता है, जो हमारी, हमारा जो, अ, बीट रूट है और ये फूड को स्टोरेज करने का काम करता है। तो जो रूट होती है वो चेंज हो जाती है, अपने साइज और शेप को परिवर्तित कर लेती हैं, ताकि वहां पर ज्यादा मात्रा में जो है स्टोर्ड हो जाए, राइट, ज्यादा मात्रा में पदार्थ स्टोर्ड हो जाए। इसी तरह से बानियान की जो ये रूट्स हैं, ये रूट्स के तौर पे ही होती हैं, जो इसकी ये छाल सी दिखाई दे रही है ना, ठीक है। इसी तरह से मॉडिफाइड स्टेम का एग्जाम्पल एक तो हमने अदरक देखा, कैक्टस में भी ये मॉडिफाइड स्टेम्स, इसके तने चेंज हो गए हैं, है ना। आइकॉन हॉर्निया, ये एरियल मॉडिफाइड, ये हवा में, एयर में इसके तने चेंज हो जाते हैं। इसी तरह से आप लोग एक और चीज देखिए, आपको एक अगला प्रश्न आएगा और उसमें ये जो टेंड्रल्स, ये टेंड्रल्स होते हैं, जो लताएं होती है ना, लताएं, बेल, वो दीवार पर कैसे चढ़ती हैं, दीवार पर कैसे चढ़ती हैं?
आईएएस ड्रीम इसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे, लास्ट में बता दूंगा, इसका रीजन है। There is a rational. IAS dream जो आप प्रश्न पूछ रहे हैं उसके पीछे कारण है, वो अभी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। हाँ, उसके पीछे कारण जरूर है, लेकिन पहले अपनी पढ़ाई की बात कर लेते हैं। टेंड्रल्स जो होते हैं ये मॉडिफाइड लीव्स हैं, संशोधित पत्तियां। जो स्पाइंस होती हैं, मतलब इसके जो कांटे होते हैं वो मॉडिफाइड लीव्स हैं। किसकी? जो कैक्टस होता है उसके ऊपर जो कांटे होते हैं वो भी मॉडिफाइड लीव्स हैं। तो आपको याद रखना, ये देखिए नेपेंथिस, आपने इसका नाम जरूर सुना होगा, नेपेंथस, ये एक प्रकार का कीट भक्षी पौधा है, कार्निवोरस प्लांट, और इसमें भी ये जो पत्तियां हैं वो ट्रैप के तौर पे परिवर्तित हो गई हैं। ये पत्तियां जो हैं कीट को खाने के लिए परिवर्तित हो गई। कारण क्या है कि जहां पर ये नेपेंथिस उगते हैं मृदा में, वहां पर नाइट्रोजन की कमी होती है, इसलिए इसके जो पत्तियां हैं वो ट्रैप में पकड़ने का काम करती हैं, राइट। ये इसकी स्टेम जो पत्तियां हैं वो कांटों में, ये टेंड्रल्स लताएं हैं उसको पकड़ने में। नमस्कार भाई सभी को नमस्कार, इज इट क्लियर? और ये शलजम हमारी जो बीट रूट है, राइट। तो ये सारे के सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। यस और नो सबको clear? Kuldeep, IAS dream, Anu, Musrat Abbasi, ठीक है, इज इट क्लियर? यहां तक सारी बात क्लियर है। चलो तो अब अगले पॉइंट पर आते हैं। तो ये सभी चीज क्लियर है। तो आपको ये प्रश्न एग्जाम में पूछा जाता है, मॉडिफाइड लीव्स क्या होती है, मॉडिफाइड मतलब संशोधित तने क्या होते हैं, और संशोधित रूट्स क्या होती हैं, ये सब आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो यहां पर ये मॉडिफाइड स्टेम, मॉडिफाइड स्टेम क्या है, वो है, वो है अदरक, राइट। चलिए अब इसके बाद में एक और प्रश्न था। अब देखिए आप लोग यहां पर इसका आंसर बहुत अच्छे से दे देंगे। जो कैक्टस होता है उसके जो कांटे हैं, कैक्टस के जो कांटे हैं वो क्या है, एक प्रकार की मॉडिफाइड लीव्स है। और जो मटर के पौधे में लताएं हैं वो भी क्या है, एक प्रकार का संशोधित तना है, राइट, संशोधित तना है। इज इट क्लियर? सारी बात क्लियर? सारी बात clear? Yes, is it clear? सारी बातें क्लियर है ना? चलो आगे बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न आ रहा है, C will be the correct answer, both one and two, both one and two will be the correct answer. अब देखिए, अब आज की क्लास के लेटेस्ट प्रश्न आ चुके हैं। कोई बात, कोई बात, आज के लेटेस्ट प्रश्न आ रहे हैं chlorophyll A, chlorophyll B, xanthophyll और कैरोटिनॉइड्स। आपको यह बताना है कि इनमें से वो कौन से वर्णक हैं जो प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया में मदद करते हैं। वन, टू, थ्री एंड फोर, बताइए क्या होगा आंसर, बताइए। C will be the correct answer. देखते हैं, अगला प्रश्न ऐसे लिखिए, 71 का आंसर क्या होगा? टेल मी। हिंदी इंग्लिश दोनों में है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में है, बताइए कौन सा उत्तर सही है? ए, बी, सी और डी। सोच समझ के बताइए, लाइक और शेयर कर दीजिए एक बार। आपका आंसर सही आता है या गलत आता है, आप एक बार लाइक और शेयर भी कर देना गाइस, सभी लोग लाइक एंड शेयर प्लीज। हम्म, बताइए। अंजनी ने बी दिया है, मुसरत अब्बासी डी बोल रहे हैं, कुशल सिंह परिहार सी बोल रहे हैं, शुक्ला डी बोल रहे हैं, पूजा बी बोल रहे हैं, मुसरत अब्बासी डी बोल रहे हैं। और इसका सही आंसर है, देखो आपको याद आ रहा होगा मैंने प्रीवियस लेक्चर में बताया था कि क्लोरोफिल ए की तुलना में क्लोरोफिल बी जो है वो ज्यादा रेडिएशन को एब्जॉर्ब करने की क्षमता रखता है, क्लोरोफिल बी। और वो जो एनर्जी होती है ना, वो जो क्लोरोफिल बी ने एनर्जी प्राप्त की है वो क्लोरोफिल ए को देता है, और फिर ये केमिकल एनर्जी में तब्दील करने का काम क्लोरोफिल ए करता है। यदि आपने कल का लेक्चर लिया हो तो मैंने ये बात आपको बताई थी। जेंथोफिल जो होता है ये बैंगनी रंग का जो वर्णक होता है, बैंगनी रंग का वर्णक है ना, पत्तियों में होता है, तो वो भी प्रकाश संश्लेषण का काम करता है। और जो कैरोटिनॉइड्स है ये येलो ऑरेंज रंग के होते हैं, गाजर में कैरोटिनॉइड्स है, और वो कैरोटिनॉइड्स भी क्या करता है, जो लाइट एनर्जी है, है ना, प्रकाश ऊर्जा है, उसको केमिकल एनर्जी में तब्दील करता है। और हाइड्रोजन जो जल है ना, जल इस अणु को तोड़ता है, और फोटोसिंथेसिस में, प्रकाश संश्लेषण में बेसिकली ये चारों ही वर्णक, all these pigments are helping, and that is why, and that is why D will be the absolutely correct answer. Is it clear? बहुत अच्छा प्रश्न है ये, आप एक बार देख लीजिए, डिटेल में देख लीजिए। So D will be the correct answer. And यहां पर देखिए आप लोग, आप लोगों को स्क्रीन पे पूरा दिखाया गया है। क्लोरोफिल हरे रंग का होता है, नॉर्मली पत्तियां इसी की बनी होती हैं क्योंकि ग्रीन कलर सबसे फेवरेबल है। ग्रीन कलर के कारण यदि कोई और रंग होता, जैसे रेड होता या फिर ब्लू होता, तो पत्तियां जल जाती। जेंथोफिल्स जो होते हैं वो येलो कलर के होते हैं, जेंथोफिल है ना, और जो, जो आपका जेंथोफिल येलो और बैंगनी है ना, एंथोसाइनोसिन, एंथो का मतलब ही रेड होता है। कैरोटेनॉइड्स ऑरेंज कलर के होते हैं, जेंथोफिल्स पीले बैंगनी से कलर के होते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया पिगमेंट्स। अब यहां पर आप लोग एक चीज देखिए, यहां पर जेंथोफिल्स और कैरोटेनॉइड्स आपको यहां पर रंगों के बारे में बता दिया है।
अब आप देखेंगे कि जो केरोटिन होता है वो ऑरेंज कलर का, जेंथोफिल येलो ब्राउन और बैंगनी से रंग का भी होता है जेंथोफिल। और ये ये ना अलग रेंज की, पता है आपको क्या होता है, प्रकाश की जो लाइट आती है ना उनकी तरंग दैर्ध्य अलग अलग होती है, वेवलेंथ नैनोमीटर में। यहां पर आपको दिया ये 450 मीटर बीटा कैरोटिन जो गाजर में भी पाया जाता है, गाजर में भी ऑरेंज रेड है ना, ये 450 नैनोमीटर की वेवलेंथ को एब्जॉर्ब कर पाता है और ये 435 की। तो ये येलो कलर का है, ये ऑरेंज कलर का है कैरोटिन, ठीक है। तो यहां पर अलग अलग प्लांट्स में, अलग अलग फूलों में अलग अलग रंगों के वर्णक पाए जाते हैं, राइट। इज इट क्लियर, है ना, है ना, ठीक है। So D will be the correct answer. कितनों को क्लियर हुई बात? तो आप लोग देखिए, these all pigments are helping in the photosynthesis, प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया में ये सब मदद करते हैं। अच्छा, एक और बात बताता हूं मैं आपको, जो शैवाल होते हैं ना, समुद्रों में शैवाल पाए जाते हैं। आपने लाल सागर का नाम सुना होगा, रेड सी, है ना। एरिथ्रियम डैशमियम नाम के विशेष प्रकार के वहां पर शैवाल पाए जाते हैं, एरिथ्रियम डैशमियम जो रेड कलर के होते हैं। तो जो शैवाल होते हैं ना, चूंकि पानी के अंदर है तो हीट रेडिएशन प्रॉपर नहीं पहुंच पा रही, इसलिए लाल रंग जो है वो ज्यादा प्रकाश की ऊर्जा को, एनर्जी को एब्जॉर्व करने में मदद करता है। लक्की भाई गुड इवनिंग सभी को, सभी को गुड इवनिंग। वेवलेंथ नैनोमीटर में, यस, ठीक है, क्लियर, यस, ओके। अगले प्रश्न पर आ रहे हैं, तो ये पॉइंट क्लियर, राइट। चलो नाउ द क्वेश्चन नंबर 72। आपके आगे इंग्लिश में दो शब्द लिखे हुए हैं। जो कीट भक्षी पौधे होते हैं, जो इंसेक्टिवोर्स, कीटों को खा जाते हैं, ट्रैपर, अभी जैसे नेपेंथिस, नेपेंथिस जूजैंथेले, जूजैंथेले जो हैं वो एल्गी नहीं होते बेटा, जूजैंथेले एल्गी नहीं होते। अरे जूजैंथेले वगैरह जो हैं वो हमारी जो कोरल रीफ है उसमें पाए जाते हैं। कोरल रीफ जो प्रवाल भित्तियां हैं उसमें होते हैं, मैं एल्गीज की बात कर रहा हूं। कोरल रीफ भी फोटोसिंथेसिस करते हैं और ये बड़ी मात्रा में ऑक्सीजन का निर्माण करके समुद्रों में डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन को निर्मित करते हैं। बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप, उसके लिए मना नहीं है, है ना। मैं शैवाल की बात कर रहा हूं, एरिथ्रियम डैशमियम, वो रेड सी, लाल सागर क्यों लाल है? क्योंकि वहां पर एक शैवाल का रंग लाल है, राइट।
72 का आंसर जो है वो आप सभी का आ रहा है, सी आंसर होगा। चलो देखते हैं। Thank you so much Richa और सभी ने जिसने शेयर कर दिया वीडियो को। कीटभक्षी पादप प्राय अल्प पोषक वाली मृदा में पाए जाते हैं। यह बात सही है कि गलत है? यह बात बिल्कुल सही है, क्योंकि इन प्लांट्स में नाइट्रोजन की, सल्फर की इत्यादि की कमी होती है। तो ये क्या करते हैं, जैसे थोड़ी देर पहले मैंने आपको एक एग्जाम्पल बताया था, देखिए थोड़ी ही देर पहले मैंने आपको एक शानदार एग्जाम्पल बताया था कि ये जो नेपेंथिस नाम का पादप है, ये एक कीटभक्षी पादप है और इसकी जो पत्तियां हैं वो एक ट्रैप में बन गई हैं। मतलब वो कीटों को, जैसे कीट अंदर जाता है चिकना सा पदार्थ होता है, ये बंद कर लेता है। इसी तरह से आपने पिचर प्लांट घटपर्णी पादप के बारे में सुना होगा, आपने ड्रोसेरा के बारे में सुना होगा, आपने यूट्रिकुलेरिया के बारे में सुना होगा। मैंने चार नाम लिखे हैं, आप लोग मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताइए मेरे प्यारे बच्चों कि कौन-कौन से कीटभक्षी पादप होते हैं, उनके लिस्ट का नाम बता दीजिए। कीटभक्षी पादप Drosera, Nepenthes, Utricularia, pitcher plant या घटपर्णी पादप, ये पादप जो है वो कीटभक्षी पादप कहलाते हैं, राइट। तो यहां पर आप लोगों का ये जो प्रश्न है इसमें पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है और वो कीट इसलिए खाते हैं ताकि वो पोषक पदार्थों को प्राप्त कर सकें, पहला पॉइंट। अच्छा, कीटभक्षी पादपों में ना हमारे लिए कुछ मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होती हैं और ये इतनी अच्छी होती है कि हमारे शरीर के लिए, हमें जब घाव लग जाते हैं तो उसमें भी ये मदद करते हैं, है ना। तो दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। आप लोग सभी लोग, आई थिंक सभी लोग आप सही है। Ashu Sharma, pitcher plant, Nepenthes, Drosera और यूट्रिकुलेरिया। अब आप लोग प्रॉपर्टीज देख लीजिए, C is the correct answer. और अब आप लोग सारी प्रॉपर्टीज देखिए एक बार। Medicinal properties of insectivores plant, जो कीट को खाते हैं, तो सबसे पहले नाम आ रहा है ड्रोसेरा, नेपेंथिस, यूट्रिकुलेरिया और घटपर्णी पादप, ये तीनों प्लांट के नाम आ गए। ड्रोसेरा पादप जो है, curdling milk, it is bruised leaves are applied to blister and used for dyeing silk. हमारे जो फोड़े वगैरह जो हो जाते हैं ना, घाव या फोड़े, उसमें ये मदद करता है ड्रोसेरा, और ड्राइंग सिल्क को डाई करने में। अच्छा, सिल्क आपको पता है कितने प्रकार का होता है? आपकी एनसीईआरटीज में दिया गया है। सिल्क जो है, आपने मूगा, मलबरी, ईरी, ये सभी किसके प्रकार हैं? सिल्क के प्रकार। मूगा, मलबरी, ईरी, है ना, ये सभी सिल्क के प्रकार हैं। चलो, Nepenthes local medicine to treat cholera, ये बात याद रखना, जो हमारा हैजा रोग है जिसमें दस्त लग जाते हैं, तो हैजा रोगियों के लिए नेपेंथिस जो कि एक कीटभक्षी पादप है का प्रयोग किया जा सकता है। The liquid inside the pitcher is useful for urinary troubles. और जो देखो ये जो पादप होते हैं ना, इस प्रकार का मुख होता है, ऊपर इनके ऐसे कैप होती है, जैसे कीट आ जाता है तो इस कैप को बंद कर लेते हैं, तो अंदर का जो तरल पदार्थ है ना, ये हमारे यूरिनरी ट्रैक के लिए, मतलब हमारे मूत्र के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और यूट्रिकुलेरिया अगेंस्ट कफ, ये हमारे कफ में, ड्रेसिंग वुंड्स, घाव को भरने में, यूरिनरी डिजीज में यूट्रिकुलेरिया मदद करता है। मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देता हूं, है ना, आ, ये तीनों पादपों के नाम भी आपको फिर याद रखने, ठीक है, ड्रोसेरा, नेपेंथिस और यूट्रिकुलेरिया, है ना। मूगा मल्लबरी ईरी, हाँ बिल्कुल, मूगा मल्लबरी ईरी मेघालय में पाए जाते हैं नेपेंथिस, क्योंकि वहां पर जो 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 मृदा है। अच्छा आप सोचेंगे सर मेघालय, मेघालय में क्यों पाए जाते हैं? Can you think about it? क्या आप लोग सोच सकते हैं इस बारे में? कंफर्म कीजिए, बताइए मेघालय में क्यों? हाँ मूगा सिल्क असम में, बहुत बढ़िया, है ना, हाँ। और एक टसर और होता है, कौन कौन सी सिल्क हो गई? मूगा, ये सब आपको एनसीईआरटी में, ज्योग्राफी के एनसीईआरटी में दिया है। मूगा, मलबरी, ईरी, ईरी, ठीक है, ईरी, और एक है टसर, एक और है टसर। ये चार अलग अलग प्रकार की सिल्क हैं। भारत सिल्क के उत्पादन में दूसरे नंबर पर है और चाइना सिल्क के उत्पादन में पहले नंबर पर है, ठीक है, राइट। ये पॉइंट क्लियर हुआ है ना। क्लाइमेटिक कंडीशन नहीं, मैं बताता हूं आपको, देखो सुनो मेरी बात। मेघालय में आपको पता है भारत में सबसे ज्यादा रेनफॉल कहां पर होता है? मेघालय में। तो ऊपर की जो न्यूट्रिशियस मृदा है वो लीच हो जाती है, वो निकल जाती है। जब कोई मृदा ऊपर वाली जिसमें न्यूट्रिशियस वैल्यू होती है, नाइट्रोजन वगैरह, यदि वो बहकर चले जाएंगे तो ये पादप उगते कहां हैं? जहां पर नाइट्रोजन की कमी है। मतलब जो टॉप सॉइल है, हमारे, हमारे लैंड की टॉप सॉइल, फर्टाइल सॉइल है ना, राइट, वो पूरी निकल जाती है। यस और नो? तो हमारी मृदा जो हेल्दी मृदा होती है, जिसका टेक्सचर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, आप मुझे बताइए मृदा की वो टॉप सॉइल को क्या कहते हैं जिसमें बहुत सारे न्यूट्रिशियस गुण होते हैं, बताइए। तो नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए वो बिल्कुल कीट खाते हैं, ये बात बिल्कुल सही है। चलो राइट, आगे चलते हैं। चलिए तो अगला प्रश्न आ गया है आपकी स्क्रीन पर, है ना, अगला प्रश्न आ गया आपकी स्क्रीन पर।
कि इनमें से कौन सा एक मैमल नहीं है, which among the following is not a mammal, है ना। मैं ये जो आपको फोटोज डायग्राम्स है वो भी दिखा। टॉप सॉइल ऑफ लैंड उसको क्या बोलते हैं, कौन बताएगा? टॉप सॉइल हट जाएगी तो न्यूट्रिशियस वैल्यू चली जाएगी और इसीलिए ये कीटभक्षी पादप वहां पर उगते हैं और अपने ह्यूमस, निकिता बहुत बढ़िया बेटा, सबसे ऊपर की सॉइल को ह्यूमस कहते हैं जहां पर dead and decay minerals elements इत्यादि पाए जाते हैं। <coughs> इसीलिए जो इक्वेटर है, विषुवती वन है, विषुवत रेखीय वन, वहां पर टॉप सॉइल सारी की सारी चली जाती है, हट जाती है। पता है ना आपको, ये सब आप लोग हिस्ट्री में पढ़वा, पढ़ते हैं। सर मेरे कुछ लेक्चर्स कंप्लीट नहीं हुए हैं, क्या पीवाईक्यू आगे की तरह? हाँ आगे से कर लीजिए, यहां से कर लीजिए। आप इसमें से पहचान सकते हैं कौन कौन सा है। चलो मिलान ये भी कर लेना कौन कौन सा है। तो ड्यूगोंग के बारे में तो कई बार यूपीएससी ने पूछा है, ड्यूगोंग। और ये जो जानवर है आपको एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी में भी पूछा जाता है, ड्यूगोंग ये पानी में तैरता रहता है, है ना। दूसरा पॉइंट प्लेटिपस, प्लेटिपस जो जानवर है वो है ये, प्लेटिपस ये है, एनसीईआरटी में इसके बारे में भी जिक्र किया हुआ है। ये जो है वो ये है, एक्चुअल में इंग्लिश में पढ़िए इसका नाम क्या लिखा है, देख, देख लो आप क्या लिखा है, एंट ईटर। एंट ईटर मतलब जो चींटियों को खाता है, ये है वो एंट ईटर, ये है, ये प्लेटिपस है, ये ड्यूगोंग है। और जो गैको होती है वो बड़ी छिपकलियां होती हैं, बड़ी छिपकलियां। और इस बार यूपीएससी ने ध्यान है आपको किस प्रकार के प्रश्न पूछे थे, आपको आम जीवन से रिलेटेड गिलहरी के ऊपर प्रश्न पूछा था कि क्या जो भारतीय गिलहरी है, यूपीएससी का 2023 का प्रश्न है, वो क्या गड्ढा खोदती है और वहां पर रहती है, वहां पर अंडे देती है? बिल्कुल नहीं। हमारी जो गिलहरी है वो पेड़ पर या फिर किसी कॉर्नर में ऊपर चढ़ के ही अंडे दे, मतलब बच्चों को देती है, ठीक है, अंडे नहीं बच्चों को देती है, ठीक है। <coughs> बताइए, बताइए क्या होगा, क्या आंसर होगा बताइए। अभी तक किसी का आंसर सही है क्या? सिक्स टू टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ की पर्टिकुलर चैप्टर्स हैं वो। आपको कुछ भी पूछना है, आपको इस प्रकार के प्रश्न पूछने तो आप टेलीग्राम आईडी को ज्वाइन कर लीजिए गाइस। ये रही टेलीग्राम आईडी। तो मैंने मिलान कर दिया है। प्लेटिपस ये ब्राउन वाला है, ड्यूगोंग ये एक प्रकार का पानी में ओशन में पाए जाने वाला जीव है, और प्लेटिपस ये ये एंट ईटर है। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर क्या हो जाएगा? गैको एक छिपकली है भाई, गैको एक छिपकली है तो ऑब्वियसली ये रेप्टाइल हुआ, यस और नो, रेप्टाइल, ये एक रेप्टाइल है। बाकी ये तीनों जो है वो क्या है?
मैमल हैं। ड्यूगोंग, प्लेटिपस और ant eater are the mammals. और यदि ऐसा है तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? गैको। ठीक है, और एक और बात बता दूं, प्लेटिपस, प्लेटिपस एक ऐसा मैमल है जो एग देता है, ओविपेरस है। ये क्या है? ओविपेरस। आपको एक बात याद है, आपने कभी बचपन में कहीं ना कहीं पे एनसीईआरटीज में पढ़ा होगा कि दो प्रकार के जीव होते हैं, है ना, एक होते हैं विविपेरस और एक होते हैं ओविपेरस। एक होते हैं विविपेरस, विविपेरस और एक होते हैं ओविपेरस। क्या मतलब होता है हिंदी में? विविपेरस का मतलब होता है, ये होता है अंडज, अंडज, अंडज मतलब जो अंडे देने वाले, और जो सीधा बच्चे देने वाले, ये सीधा बच्चे देने वाले। तो ये एक ऐसा मैमल है जो अंडे देता है। एक और बात, मैमल्स का एग्जाम्पल दो और याद रखना, जो, जो ब्लू व्हेल मछली है, ब्लू व्हेल मछली, और जो डॉल्फिन है, डॉल्फिन, ये भी मैमल्स हैं। और ये ऑक्सीजन, इनमें गिल्स नहीं पाए जाते हैं, इनको ऑक्सीजन लेना होता है तो ये पानी के ऊपर सतह पर आते हैं और फिर नीचे चले जाते हैं। एक खासियत याद रखना गैको की, छिपकली की, छिपकली की एक खासियत याद रखना। और साथ ही साथ में हमारे जो इंसेक्ट्स होते हैं, इंसेक्ट, आपने देखा होगा ये इंसेक्ट्स जो हैं ऊपर छतों पर भी आराम से चढ़ जाते हैं, चिपक जाते हैं। इतनी बड़ी जो गैको है छिपकली, वो उल्टी ऊपर लटक लेती है। तो उसमें ऐसा कौन सा चिपकने वाला यंत्र है, क्या आप मुझे बताएंगे? वेविपेरस, ओविपेरस लेज अंडे, viviparous gives birth of child. एक प्रश्न आप सभी से है मेरा, सबको जवाब देना है। मुझे बताइए कि जो ये बड़ी छिपकलियां होती हैं, ये घरों वाली नहीं, उससे भी बड़ी छिपकलियां होती हैं, तो इतनी बड़ी होने के बाद भी उनके हाथ में कोई चुंबक तो नहीं है, कोई चिपकने वाला हथी चीज तो नहीं है, तो फिर वो कैसे चिपक जाती हैं? मुझे कौन बताएगा इसका आंसर? लेट मी सी, मुझे आपसे इसका आंसर चाहिए, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। छिपकलियां कैसे चिपक जाती हैं ऊपर और गिरती क्यों नहीं है इतना ज्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स होने के बाद भी? Let me see who will tell me this answer. बताइए, बताइए कौन देगा इसका आंसर? वैंडर वॉल, नहीं नहीं, वैंडर वॉल फोर्सेस का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, नो। वैंडर वॉल्स वगैरह थोड़ा बहुत लगता है तो वो कीटों में लग जाता है। Van der Waals forces no, van der Waals forces में तो इतनी ताकत होती नहीं, तो कमजोर बल है।
कौन बताएगा? Who will tell me what is the reason? आप लोगों ने इसका मतलब मेरी क्लासेस कभी ली ही नहीं है, आप लोगों ने कभी मेरी क्लासेस ली ही नहीं है। जब मैं नैनो टेक्नोलॉजी की शुरुआत करता हूं तो सबसे पहला एग्जाम्पल इसका देता हूं। तो इसके पीछे है nano technology. Nano technology actual में क्या होता है, जो दीवार जो है ना दीवार, उसके अंदर बहुत ही माइनर छोटे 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 नैनो माइक्रो स्केल के छिद्र पाए जाते हैं, ठीक है, है ना? हाँ बिल्कुल, स्पैचुला, स्पैचुला, ठीक है। एक्चुअल में इनके जो पंजे हैं, इनके जो नाखून, और उसको और आगे आगे देखोगे छिपकली को के नाखूनों को, तो उसके अंदर नैनो स्ट्रक्चर्स हैं, नैनो संरचना है, और उनके जो न्यूरॉन्स है इतने कंट्रोल्ड है कि वो उसके अंदर जकड़ जाते हैं, और जब उसको वो छोड़ते हैं तो वो लूज भी हो जाते हैं इस तरह से। तो एक्चुअल में जो सक्शन पैड है वो नैनो स्केल पे नहीं होते, तो वो कभी भी, तो जो जितना बड़ा जानवर है, गैकोस तो बहुत बड़ा है, तो इसमें उतने ही छोटे नैनो स्ट्रक्चर हैं, और वो छोटे छोटे नैनो स्ट्रक्चर्स की मदद से वो उसको पकड़ के रखता है, और जब उसका दिमाग बोलता है तो उसको छोड़ भी देता है। नैनो स्ट्रक्चर लेवल के उनके न्यूरॉन्स पर कंट्रोल होता है। नैनो टेक्नोलॉजी का बेहतरीन एग्जाम्पल, और हम आने वाले समय में दीवारों पर भी चढ़ रहे होंगे तो हम लोग इसी प्रकार की चीजें करेंगे। आप लोग मूवीज में देखते हैं ना कि दीवारों पर चढ़ता हुआ आदमी, तो बेसिकली हम लोग वहां पर भी नैनो स्ट्रक्चर का प्रयोग करेंगे। इज इट क्लियर? ये पूरा क्वेश्चन क्लियर हो गया है तो आगे बढ़ते हैं। D will be your correct answer, gecko, gecko will be your correct answer. चलिए अगले प्रश्न पर आ रहा हूं। किसी पादप के निम्नलिखित अंगों में से कौन सा उसके श्वसन की प्रक्रिया में भाग लेता है? किसी पादप के, किसी पादप के निम्नलिखित अंगों में से कौन सा उसके श्वसन प्रक्रिया में भाग लेता है, बताइएगा। हाँ, स्पाइडरमैन, उसके हाथ में भी कुछ ऐसा, स्पाइडर, स्पाइडर के हाथों में भी नैनो स्ट्रक्चर है। हम लोग एक शब्द बताता हूं मैं आपको, आप में से कितने लोगों ने इस शब्द को सुना है? बायोमिमिक। बायोमिमिक ये शब्द आप में से कितने लोगों ने सुना है बताइए। बायोमिमिक क्या होता है? Tell me what is biomimic. Biomimic क्या होता है बताइए, किसी को पता है? हम लोग प्रकृति में जो जीव जंतु हैं जैसे चमगादड़, तो उससे हमने रडार सोनार का कॉन्सेप्ट लिया है। रडार का कॉन्सेप्ट चमगादड़ से, सोनार का कॉन्सेप्ट हमने ब्लू व्हेल और डॉल्फिन से लिया है। पक्षियों से हमने एरोप्लेन का कॉन्सेप्ट लिया है। यही क्या होता है, दिस इज व्हाट बायोमिमिक। हम प्रकृति के जीवों से, गैको के नैनो स्ट्रक्चर से बहुत सारी चीजों को सीखते हैं। इज इट क्लियर? चलो अगले प्रश्न पर आ जाइए। ये लीजिए, बायोमिमिक समझ में आया? बायोमिमिक क्या होता है? चलिए तो अब देखिए अगला प्रश्न है, लाइक और शेयर कर दीजिएगा। देखिए, देखिए एक बात याद रखना, क्या स्टेम, देखो कई बार तनों पर भी श्वसन मूलें पाई जाती हैं, इवन जड़ों में भी। देखो न्यूमैटाफोर श्वसन मूलें पाई जाती हैं और रेस्पिरेशन प्रक्रिया जो है जड़ें भी करती हैं। किसमें? जो प्लांट्स, जो प्लांट्स हेलोफाइटा होते हैं, हेलोफाइटा या फिर जो दलदल में उगने वाले जो पादप हैं उनमें न्यूमैटाफोर पाया जाता है, श्वसन मूलें, श्वसन मूलें पाई जाती हैं। तो इनसे भी श्वसन हो सकता है, स्टेम से भी श्वसन होता है, पत्तियों से भी, फ्रूट से भी, फ्लावर से भी, क्योंकि इसमें पत्तियां पाई जाती हैं। तो चूंकि ये सबसे पाई जा सकती हैं तो सभी आंसर इसके करेक्ट होंगे। ठीक है, is it clear? Let me see. हाँ, D will be the correct answer. Root, stem, leaves, fruit, उसमें भी रंध्र पाए जाते हैं। श्वसन सभी जगह से होता है। फोटोसिंथेसिस नहीं पूछ रहा बेटा, मेरे प्यारे बच्चों, यहां पर ध्यान दे लो एक बार। यहां पर रेस्पिरेशन पूछा है, फोटोसिंथेसिस नहीं पूछा। यही गलती हमारे एग्जाम में हमारे लिए नासूर बन जाती है। यस और नो क्लियर? कितने लोगों को क्लियर है बात? इसीलिए क्लासेस अटेंड करना जरूरी है। समझ में आया? समझ में आया गाइस? यस। अरे भाई श्वसन की बात कर रहा है ना कि रेस्पिरेशन की, श्वसन की बात कर रहा है। तो न्यूमैटाफोर जड़ों से भी, तनों में भी जो है वायवीय श्वसन होता है। अभी क्लियर? रेस्पिरेशन पूछा है, यहीं पर हमसे गलती हो जाती है। चलो अगला प्रश्न आ गया है आपकी स्क्रीन पर। पादपों में परिवहन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन बिल्कुल सही है? है ना? प्लांट्स में जाइलम पौधे द्वारा तैयार भोजन का पत्तियों से उनके विभिन्न भागों में परिवहन करता है। जाइलम। फ्लोएम जल और घुलनशील लवणों को जड़ों से पत्तियों की ओर परिवहन करता है। इंग्लिश में आ गया है आपके लिए। यह प्रश्न सबका सही होना चाहिए, हंड्रेड परसेंट सभी एस्पिरेंट्स का, सबको आंसर देना है, सभी का सही होना चाहिए। ठीक है, बताइए, सबका सही होना चाहिए, एवरीवन। रेस्पिरेशन फ्रूट्स में भी वो रंध्र होते हैं जिससे रेस्पिरेशन होता है। सेवेंटी फिफ्थ, सेवेंटी फिफ्थ बताइए, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, रिकॉर्डेड देख लेना, डोंट वरी। बट ऐसा कोई सिंपल क्वेश्चंस चल रहे हैं, ऐसा कोई लोड नहीं है क्लास लेने में। हाँ बताइए, सेवेंटी फिफ्थ का क्या हो जाएगा? सोच समझ के आंसर दें, एक भी बच्चे का सही गलत नहीं होना चाहिए। Is it clear? Saumyashree Priyadarshini sir नमस्ते, जस्ट ज्वाइंड अड्डा twenty four seven super fast foundation batch UPSC IAS। हाँ बिल्कुल, बहुत बढ़िया, वो बैच बहुत अच्छा है, आप लोगों को ज्वाइन कर लेना चाहिए। 8700 में आपको दो साल की वैलिडिटी है, चाहे 2024-25 हो या 25-26, दोनों के लिए एप्लीकेबल है। ये कूपन कोड यूज कर लीजिएगा, आपको जब भी कोई मदद की जरूरत हो आप लोग वैसे भी मुझसे बात कर सकते हैं, फील फ्री टू कम्युनिकेट। ये टेलीग्राम आईडी है, यहां से मुझे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। चलो क्या हो जाएगा आंसर बताओ? डी। हाँ सी वाले सब गलत है बेटा। जाइलम कब से फूड प्रिपेयर्ड जो होता है प्लांट के द्वारा वो पत्तियों तक ले जाता है बेटा, वो तो फ्लोएम होता है ना। जाइलम तो जड़ों से पानी को पत्तियों तक ले जाता है। उल्टा कर दिया, कचरा कर दिया ना सबने। जो सी आंसर दे रहे हैं, मैंने बोला था क्या कर रहे हो आप लोग। यहां पर फ्लोएम आएगा ना, फ्लोएम जो पत्तियों से तैयार भोजन को पूरे अंगों तक, पादप के एक एक अंगों तक, और वो भी बाई डायरेक्शनल, बाई डायरेक्शनल दोनों दिशाओं में ले जाता है। तो ये स्टेटमेंट तो गलत है, यहां पर फ्लोएम आना चाहिए था। और फ्लोएम जल और घुलनशील लवणों को नहीं, जाइलम होता है जो जड़ों से पत्तियों तक चीजों को ले जाता है। तो बस बस यही तो कचरा है, यहीं पर तो कचरा है, यहीं पर तो गलती की है, है ना। ठीक है, चलिए उम्मीद करता हूं कि यहां तक सारी बातें आपको क्लियर हो गई होंगी, है ना। तो यहां पर जो आंसर है, यहां पर जो आंसर है वो क्या हो जाएगा? सी नहीं होगा बेटा, D will be your correct answer, है ना। What will be your correct answer? D will be your correct answer, ठीक है, नाइदर वन नॉर टू। चलिए अगले प्रश्न में D will be your correct answer. आगे चलते हैं, अगला प्रश्न आ रहा है आपकी स्क्रीन पर। Got it? Xylem water phloem को फूड में अप्लाई कर, ठीक है, कल ही बताया था, भूल गए। भूले नहीं हो आपको पढ़ने में, आप लोग नहीं भूले हैं, दिक्कत है आपने कंसंट्रेशन के साथ, कंसंट्रेशन के साथ में आपने पढ़ा ही नहीं। आप यदि कंसंट्रेशन के साथ पढ़ते तो जरूर आपको आ जाता, ठीक है। हाँ वेरी गुड भाई, कोई बात नहीं, गलत हो गया तो, बट आगे नहीं होना चाहिए। अगला प्रश्न आ रहा है, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। इस प्रक्रिया द्वारा कम समय में ही पादप उगाए जा सकते हैं। कायिक प्रवर्धन, कायिक प्रवर्धन का मतलब क्या होता है? ट्रांसपोर्ट इन, सॉरी, कायिक प्रवर्धन का मतलब होता है वेजिटेटिव प्रोपागेशन।
तो क्या इस प्रक्रिया से कम समय में पादप उगाया जा सकता है? वेजिटेटिव प्रोपागेशन से उगाए गए पादप में फल जल्दी आ जाते हैं क्या? ये सही है कि गलत है बताओ। इस प्रक्रिया द्वारा उगाए गए पादपों की गुणवत्ता उच्च होती है क्या? इनकी जो क्वालिटी है वो अच्छी होती है क्या ज्यादा? इस प्रक्रिया द्वारा उगाए गए पादपों में रोग प्रतिरोधक क्षमता उच्च होती है, मतलब, मतलब इम्यूनिटी अच्छी होती है। इंग्लिश में भी पढ़ लीजिए, वेजिटेटिव प्रोपागेशन। एग्जाम्पल पता है इसके? सर आप भी उस बैच में पढ़ाएंगे? हाँ मैं भी उस बैच में पढ़ाऊंगा, यस। मैं यहां पर अड्डा 24/7 के जितने भी यूपीएससी के जितने भी बैचेस हैं, ऑल दी बैचेस, चाहे परिणाम हो, रिजल्ट ओरिएंटेड बैच हो, चाहे सुपर फास्ट फाउंडेशन बैच हो, सभी में मेरी क्लासेस होती हैं। और जितने भी स्टेट सिविल सर्विसेज के बैचेस हैं उनमें मेरी क्लासेस होती हैं। Is it clear? Rahul Singh, birthday का बहाना देके मेरी क्लास में नाटकबाजी नहीं चाहिए। बर्थडे है आपका तो यहां पर मत बताइए यार। राहुल सिंह बर्थडे है तो अच्छी बात है, लेकिन इतना बड़ा रैशनल मत दीजिए। आप अभी थोड़ी देर में बोलेंगे due to I become prime minister of India इसलिए मैं आपकी क्लास में लेट हो गया, अनएक्सेप्टेबल है, ठीक है ना, इट इज अनएक्सेप्टेबल। तो राहुल सिंह प्लीज क्वेश्चन का सॉल्यूशन दीजिए, वो ज्यादा अच्छा रहेगा। हाँ, रोज और शुगर केन बिल्कुल ठीक है। और ब्रायोफिलम, ब्रायोफिलम का, ब्रायोफिलम का नाम सुना है आपने? ब्रायोफिलम क्या होता है? उसमें क्या होता है, पत्ती के ऊपर भी, पत्ती के ऊपर भी है ना चीजें। हाँ हाँ, तो बताइए। और निकिता, हंसने वाली बात नहीं, I am very serious about this matter, ठीक है। मैंने हंसने के लिए, मजाक करने के लिए नहीं बोला है। If you will be serious for the exam, you will take exam seriously, है ना। आप यहां पर सीरियसली चीजों को लेंगे, एग्जाम में भी सीरियसली लेंगे। तो बहुत ही बढ़िया यार, बहुत ही बढ़िया। यहां पर देखिए, देखो हंसने के कारण आपका आंसर भी गलत हो गया, ठीक है। तो आप इसीलिए फोकस करो क्वेश्चन पे, इधर उधर दुकानदारी में मत फंसा करो। Plant can grow in less time through this process. पादप जो है वो कम समय में उग जाते, बात बिल्कुल सही है। ब्रायोफिलम हुआ या आलू की आंख हुई, राइट, तो बिल्कुल ठीक है। दूसरा, बाय दिस प्रोसेस फ्रूट जल्दी उगते, ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि पादप जल्दी उग रहा है तो फल भी जल्दी आ जाएगा, बात बिल्कुल ठीक है, दोनों सही है। तो पहला दूसरा बिल्कुल ठीक है, लेकिन प्लांट जो है वो ज्यादा लंबे हो जाएंगे, बिल्कुल गलत है। और प्लांट के अंदर हाई डिजीज रेजिस्टेंस आ जाएगा, नहीं। ब्रायोफिलम इसका एग्जाम्पल है, ब्रायोफिलम इसका एग्जाम्पल है। दूसरा एग्जाम्पल है कि जो आपने भी बताया रोज का, वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया, राइट। चलो आगे चलें, आगे चलें, तो ये C will be the correct answer. चलिए ये देख लीजिए वेजिटेटिव प्रोपागेशन। यहां पर आपको एक तो जो जिंजर है, जिंजर का मतलब जो अदरक होता है, उसमें भी बड अलग से निकलता है और यहां से हम सीधा इसको कट करके यदि जमीन में लगा देंगे तो ये उग जाएगा। ब्रायोफिलम का जो पत्ता होता है उसके ऊपर ही अलग से रूट निकली होती है, उसको काट के हम लगा देंगे, उग जाएगा। आलू को भी यदि हम लोग काट के लगा देंगे, इसकी जो ये आईज है बड, ये यहां से ये आलू भी उग सकता है, ठीक है। तो इसी प्रकार से ये जो ऑनियन, अनियन है, अनियन, इसका प्रोनाउंसिएशन अनियन है, तो इसी प्रकार से हम प्याज को भी उगा सकते हैं with the help of vegetative propagation, है ना, वेजिटेटिव प्रोपागेशन। और यहां पर वेजिटेटिव प्रोपागेशन आपको सारी चीजें क्लियर हो गई हैं, है ना। सो दिस इज हाउ. और इस प्रश्न को शायद आप मत भूलिएगा कि हां इसमें फल जल्दी लग जाएंगे क्योंकि पेड़ जल्दी उग जाता है वेजिटेटिव प्रोपागेशन से जल्दी से। जैसे गन्ना है, जैसे रोज है, उसको कट कर देंगे, उगा देंगे तो जल्दी से उग जाएगा। तो पहला दूसरा पॉइंट बिल्कुल सही है। हिंदी इंग्लिश में मेरे हिसाब से आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा यह प्रश्न। अब हम लोग आगे चल रहे हैं, अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, ये लीजिए। Now seventy seventh question on your screen, समझ में आ रहा है ना? ध्यान से पढ़ना प्रश्नों को, आंसर सही आएगा। पादपों को प्रोटीन बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस तत्व की अधिक आवश्यकता होती है, बताइए। Which of the following element is required more by the plant to make proteins? बताइए। बहुत अच्छे से पार्टिसिपेट करिए, बी वेरी पॉजिटिव। हंसी मजाक का समय है तब करेंगे हम लोग, है ना, लेकिन अभी exam is on head. Like और शेयर कर देना सब लोग एक बार, है ना, जो भी बच्चे सीरियस ले, आ, ये क्लास बहुत सीरियस होगी, एग्जाम के लिए सीधी ऑर्गेनाइज्ड है, तो आप लाइक और शेयर जरूर कर देना guys, like and share please, है ना, लाइक और शेयर कर देंगे यदि आपको क्लास अच्छी लग रही है तो। क्या हो जाएगा आंसर? सिंपल है, डायरेक्ट है भाई, कोई डाउट है ही नहीं। प्रोटीन की बात कर रहा है, पादपों में जो प्रोटीन होता है वो किसमें स्टोर्ड रहता है? तो वो एल्यूरोप्लास्ट में, एल्यूरोप्लास्ट में जो ल्यूकोप्लास्ट का हिस्सा है, ल्यूकोप्लास्ट के पादप में जो ल्यूकोप्लास्ट है, रंगहीन वर्णक, वहां पर जो एल्यूरोप्लास्ट है, एल्यूरोप्लास्ट, वहां पर प्रोटीन स्टोर्ड रहता है। और आप सभी को पता है जो प्रोटीन है वो carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus और सल्फर, और फास्फोरस नाइट्रोजन का तो उसमें होना मस्ट है, क्योंकि जो प्रोटीन बना होता है वो किसका बना होता है? एमिनो एसिड का बना होता है। और एमिनो एसिड जो है उसका जो फॉर्मूला है वो ये है, कार्बन COOH, यहां पर NH2 मतलब नाइट्रोजन आ गया देख लो, और यहां पर ये H और यहां पर CH4। ये बेसिक एमिनो एसिड का एग्जांपल है। ये एमाइड ग्रुप है और ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप है। This one is the carboxylic group, this one is amide group. तो यदि ऐसा है तो नाइट्रोजन इज कंपलसरी, और यदि नाइट्रोजन कंपलसरी है तो यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। तो प्रोटीन पादप के ल्यूकोप्लास्ट में, रंगहीन वर्णक में पाया जाता है। Leucoplast are of three types, aleuroplast, elaioplast और एमाइलोप्लास्ट। तो यहां पर जो एल्यूरोप्लास्ट है, द एल्यूरोप्लास्ट, यही यहां पर ही प्रोटीन स्टोर्ड रहता है। Is it clear? Is it clear? Thank you so much share करने के लिए। अगले प्रश्न की ओर चल रहे हैं गाइस हम लोग। चलो, A will be the correct answer. अगला प्रश्न आ रहा है, बहुत शानदार क्वेश्चन है आपके लिए कि पादप को अपना भोजन बनाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, प्रकाश, क्लोरोफिल, खनिज और जल, इनमें से किसकी आवश्यकता होती है? प्रोटीन बनाने के लिए कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन तो कंपलसरी है ही है, ये चार। कभी कभार कुछ एमिनो एसिड और नाइट और जो प्रोटीन है सल्फर और सल्फर और साथ ही साथ में फॉस्फोरस के भी प्रोटीन बने होते हैं। तो ये मुख्यतः छह तत्व पाए जाते हैं प्रोटीन में। इज इट क्लियर? चलिए तो इंग्लिश में भी देख लीजिए एक बार, ये लीजिए। अब बताइए, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट और अब बताइए क्या क्या होगा। Tell me what will be the correct answer. Tell me what will be the correct answer. What will be the correct answer? Tell me what will be the, like and share करते रहना। और बहुत अच्छा प्रश्न, अभी एक लास्ट प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो लास्ट प्रश्न है अभी एटीएथ क्वेश्चन, उसमें मैं एक बहुत डिटेल में आपको ना बहुत ही डिटेल में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊंगा जो एग्जाम में सीधा आएगा आपके मैच द फॉलोइंग के रूप में। 78, फिर 79, फिर एटीएथ क्वेश्चन, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या हो जाएगा आंसर सभी लोग बता दीजिए। Tell me everyone, please do participate, सभी लोग पार्टिसिपेट करिए। ज्यादातर एस्पिरेंट्स बोल रहे हैं सर डी आएगा, तो देखो पानी फोटोसिंथेसिस में जरूरी है, मिनरल्स पादप के अंदर टोटल सत्रह, सेवनटीन इसेंशियल इसेंशियल एलिमेंट्स की आवश्यकता होती है। इसेंशियल एलिमेंट्स मतलब बहुत ही काम के औषधीय गुण वाले और सब तत्वों की आवश्यकता होती है। कार्बन डाइऑक्साइड जब वो अपना फोटोसिंथेसिस कर रहा है जरूरी है। ऑक्सीजन पादप रेस्पिरेशन के समय, श्वसन के समय रात में जब नाइट लाइट नहीं होती है। नाइट्रोजन आपको पता है प्रोटीन के लिए, अदरवाइज है ना नाइट्रोजन प्रोटीन नहीं बनेगा। क्लोरोफिल फोटोसिंथेसिस के दौरान और फोटोसिंथेसिस के दौरान लाइट भी। तो इसका मतलब ये सातों के सातों सही आंसर हो जाएंगे। So here the correct answer will be D. यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा? D will be your correct answer. Yes और नो? सिंपल। अगला प्रश्न आ रहा है आपकी स्क्रीन पर, बताइए। पादपों में पोषण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पादपों में 17, हाँ बिल्कुल सही है, बहुत ही बढ़िया। और अभी बताऊंगा मैं आपको कि प्लांट में जो इसेंशियल तत्व होते हैं, एलिमेंट्स होते हैं, उसमें माइक्रोन्यूट्रिएंट, माइक्रोन्यूट्रिएंट और मैक्रोन्यूट्रिएंट होते हैं। अभी आ रहा है सब कुछ, मैक्रोन्यूट्रिएंट पूरी डिटेल बताएं, ठीक है, क्या होते हैं ये अभी बता रहे हैं भाई डिटेल में। हाँ जी, पादपों में पोषण के संदर्भ में कि कुछ पादप अपने पोषण के लिए अन्य पादपों के द्वारा निर्मित खाद्य पर निर्भर करते हैं क्या? अन्य पादप द्वारा निर्मित खाद्य पदार्थों पर निर्भर करने वाला पादप विषम पोषी पादप कहलाता है। और घटपर्णी एक परपोषी पादप है, है ना। घटपर्णी को इसने चैमोमाइल बोला है, आप लोग इसको पिचर प्लांट कर लीजिए, पिचर प्लांट घटपर्णी, इसको कट कर लीजिए, यहां पर पिचर प्लांट लिखा दिया। क्या ये होस्ट प्लांट है? बताइए, क्या ये एक होस्ट प्लांट है? आशु बेटा सर फिर से देखो सर प्लीज। अच्छा सर क्वेश्चन फिर से देखो प्लीज, कोई दिक्कत आ रही है? ऑक्सीजन कैसे हुआ सर, वो तो छोड़ा गया है तो उसका, अच्छा अच्छा ठीक है, अभी देख लेते हैं। Okay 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 <laughs> okay चलिए, तो एक अच्छा प्रश्न आप लोगों ने पूछ लिया है। सर ऑक्सीजन क्यों इंपॉर्टेंट है? एक बात बताइए, बात सही है कि पादप को अपना भोजन बनाना है, है ना, मुझे काम करना है तो मुझे ऑक्सीजन चाहिए कि नहीं? मैं नाक बंद कर लेता हूं, माना मैं प्रकाश से एनर्जी ले रहा हूं। एक्चुअल में प्लांट को, एक्चुअल में नो डाउट कि पादप भोजन बनाते समय ऑक्सीजन को निकालता है, है ना, तो वो तो जल के अणु का निकालता है, राइट। आप लोगों ने क्या आंसर दिया है? और कोई हो सकता है सातवें को हटाएं? ऑक्सीजन चार कहां कहां हट रहा है देखते हैं। एक तो एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ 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 ठीक है ठीक है ठीक ठीक है, तो यहां पर ऑक्सीजन हट जाएगा, हाँ ठीक है ठीक है, ऑक्सीजन नहीं आएगा ना, यही बोलना चाह रहे हैं ना आप, सही बोल रहे हैं। हाँ मैंने ध्यान नहीं दिया, यह मैंने यहां पर नहीं सोचा कि मुझे लगा पादप के लिए क्या क्या इसेंशियल है। एक मिनट एक मिनट एक minute, sorry for the interruption everyone, मैंने आपको डिस्टर्ब किया अगले वाले पे। एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट बेटा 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 बेटा, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, रुको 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 रुको, सब लोग रुको गाइस, रुक जाइए एक बार, इस प्रश्न को डिस्कस कर लें उसके बाद आगे चलें। मैंने एक्चुअल में यह नहीं पढ़ा कि वो अपने खुद के भोजन को बनाने की बात कर रहा है, मुझे ऐसा लगा, मैंने पढ़ा ही नहीं वाला पॉइंट, तो मुझे ऐसा लगा वो ये बोल रहा है कि जो प्लांट है उसके लिए क्या क्या आवश्यक है, तो रात्रि में तो ऑक्सीजन भी आवश्यक है, रात्रि में है, लेकिन उसने पर्टिकुलर क्या बोला है कि अपने स्वयं के भोजन को बनाने के लिए। तो देखिए जल और कार्बन डाइऑक्साइड ये दोनों जुड़ते हैं किसकी उपस्थिति में? क्लोरोफिल की उपस्थिति में और लाइट की उपस्थिति में। यस और नो? तो ये चार तो आई गए, इसका मतलब जल है फोटोसिंथेसिस में भोजन बनाने के लिए, कार्बन डाइऑक्साइड है, क्लोरोफिल भी है और लाइट भी है। Is it clear? ये हो गया। अब अगला पॉइंट आ रहा है, आपको पता होगा फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया में हमारे लिए जो मिनरल है, है ना, तो चार हट जाएगा, चार तो सीधा सीधा हट जाएगा क्योंकि वो रेस्पिरेशन के लिए जरूरी है, ना कि किसके लिए, अपने भोजन को बनाने के लिए जरूरी नहीं है, रेस्पिरेशन के लिए जरूरी है। और मिनरल इसलिए क्योंकि प्लांट का जो मेटाबॉलिज्म है, पादप का जो उपापचयी दर है, उसके लिए मिनरल्स की आवश्यकता है कि नहीं। नाइट्रोजन उसके लिए जो प्लांट है उसके लिए नाइट्रोजन भी आवश्यक है। ऑक्सीजन इसलिए आवश्यक नहीं है क्योंकि वो रेस्पिरेशन में आवश्यक है। तो फोटोसिंथेसिस में नाइट्रोजन का वैसे डायरेक्ट रोल नहीं है, बट यहां पर इनडायरेक्टली रोल है, इसलिए डी आंसर हो जाएगा। रेस्पिरेशन में ये चार हट जाएगा। अभी क्लियर है सर? आपने मैंने गलत समझ लिया, मैंने मैंने रेस्पिरेशन भी नहीं समझा, मैंने बोला ओवरऑल प्लांट के लिए तो ऑक्सीजन भी जरूरी है, ओवरऑल तो प्लांट के लिए ऑक्सीजन भी जरूरी है बेटा, है ना। मेरे पढ़ने में गलती हुई है, ठीक है, I am really sorry, I have to be concentrated, मेरे से गलती हुई है ये। अब देखिए हिंदी और इंग्लिश दोनों में ये पढ़ लिया आपने, एक बार फिर मैं हिंदी वाले एस्पिरेंट्स एक बार पढ़ लीजिए। घटपर्णी प्लांट मतलब पिचर प्लांट होता है। अन्य पादपों द्वारा निर्मित खाद्य पदार्थों पर निर्भर रहने वाले पादप विषमपोषी पादप होते हैं, हेट्रोट्रॉपिक। खुद का भोजन बनाने वाले क्या ऑटोट्रॉपिक होते हैं, ऐसा पूछा गया है, है ना। अच्छा सचिन बहुत बढ़िया बेटा, तुम आर्मी की बात करके और तुम बातें करो बेटा, करवा चौथ है ना, तुम अपने घर मना लो, यहाँ पे करवा चौथ मनाने वाले लोग नहीं है, अभी बेचारे अनमैरिड है, मैं भी अनमैरिड हूं, ठीक है। तो ना तो मेरे लिए कोई करवा चौथ मना रहा है, ना मेरे स्टूडेंट्स के लिए कोई करवा चौथ मना रहा है। तो केवल और केवल आपको करवा चौथ की अग्रिम बधाइयां, ठीक है, आप खुश रहिए, करवा चौथ की बधाइयां दीजिए, और क्वेश्चन नहीं आता है तो आप कहीं और जाइए, पढ़ने आए हैं तो पढ़कर जाइए केवल, ठीक है, काम की बात पे ध्यान दे लीजिए। सेवेंटी नाइन्थ क्वेश्चन, बिना सोच समझ के आंसर दिया तो ये करवा चौथ की बधाई मैं देता हूं आप लोगों को, अभी थोड़ी देर में रुको, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लेना, वरना करवा चौथ की बधाई अभी दो मिनट में दे देता हूं मैं, ठीक है। क्वेश्चन पढ़ो ध्यान से, आंसर्स आ रहे हैं आपके गलत, क्वेश्चन आपको पढ़ना नहीं है, है ना। करवा चौथ की हार्दिक बधाइयां। बाकी सब आंसर दे लो, आंसर दे लो एक बार, ठीक है। आंसर आपने जो शुरुआत में दिए सबने गलत दे दिए उठा के। अरे डी आंसर कहां से हो जाएगा? पिचर प्लांट एक होस्ट प्लांट है। किसका होस्ट प्लांट है? होस्ट प्लांट तो वो होता है जैसे फॉर एग्जांपल नीम है, नीम जो है वो ऐसा लिखा जाए कि जो कसकटा होता है, कसकटा, कसकटा का ये होस्ट प्लांट है। कसकटा मतलब अमरबेल, अमरबेल। तो होस्ट प्लांट कहां है? ये तो खुद बेचारा डिपेंडेंट है किसी कीट पतंगों पे, तो ये होस्ट प्लांट नहीं है, ये तो खुद ही डिपेंडेंट है। तो आप लोगों के लिए correct statement, some plant depends on food produced by other plants for their nutrition. हाँ बिल्कुल सही है। कुछ पादप जो होते हैं वो अपने फूड प्रोड्यूस के लिए दूसरे पादप पर डिपेंड करते हैं, जैसे कसकटा या अमरबेल, है ना। दूसरा question, plants that depends on food item produced by the other plants are called heterotrophic. ये बात बिल्कुल सही है। <coughs> हेटेरोट्रॉपिक जैसे अमरबेल की बात है। पिचर प्लांट को कब से हमने होस्ट प्लांट कह दिया, नहीं हो सकता। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, पहला और दूसरा। So here the correct answer is B. B होगा, B will be the correct answer, not D. D नहीं होगा। होस्ट प्लांट में नीम के ऊपर ये है ना। हाँ, फाइनली एक शानदार प्रश्न आ रहा है आपकी स्क्रीन पर, बताइए क्या होगा आंसर, टेल मी। 17 जो माइक्रोन्यूट्रिएंट होते हैं, आप में से कौन मुझे ये बताएगा, ये प्रश्न का आंसर भी दीजिए। 17 जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, इसेंशियल न्यूट्रिएंट पादपों में, उनकी पूरी लिस्ट आने वाली है, और उन 17 के 17 न्यूट्रिएंट्स का क्या काम होता है उसको मैं अभी डिटेल में बात करने वाला हूं। लेकिन मुझे यह बताइए कि ये जो 17 न्यूट्रिएंट होते हैं, ये बात किन दो वैज्ञानिकों ने बताई थी? क्या पता है आपको ये बात? वो कौन से दो वैज्ञानिक हैं जिन्होंने बोला था कि पादपों को मिनिमम 17 न्यूट्रिएंट की आवश्यकता होती है? ये बता दीजिए, चलिए जल्दी से बताइए, कौन कौन बताएगा, और ये भी आंसर दीजिए। पूरे 17 के 17 जो इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट है उनके क्या काम है, कौन सा माइक्रो है कौन सा मैक्रो है, बताइए। क्या हो गया बेटा, बी है क्या? हाँ बी हुआ ना बेटा आंसर, बी तो बोला बेटा, बी तो बोला है। चलो रजनी बी बोला हमने, है ना। हाँ हिंदी और इंग्लिश में ले लीजिए, लो लाइक और शेयर कर देंगे। जाते जाते कैसा लगा सेशन कमेंट में जरूर बताएंगे, और जाते जाते ये भी बताएंगे कि आप लोगों के 10 में से टोटल कितने मार्क्स आए, 10 में से टोटल कितने मार्क्स आए वो भी बताना है, ठीक है। लास्ट प्रश्न है आज का, लेकिन बहुत अच्छा एक्सप्लेनेशन मिलेगा आपको। लेट मी सी क्या होगा आंसर। तो आज सभी स्टूडेंट्स हमारे डर चुके हैं, वो अब आंसर देके भी राजी नहीं है। कोशिश करो यार, कोशिश करो, आपका सही आएगा आंसर, आंसर बिल्कुल सही आएगा, है ना। चलो मैं बताता हूं। बोरोन जो होता है, बोरोन ये एक मैक्रोन्यूट्रिएंट नहीं है पादप में, ये माइक्रोन्यूट्रिएंट है, क्योंकि carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, sulphur और एनपीके पोटेशियम है ना, ये सारे के सारे मैक्रो होते हैं, इनकी मात्रा ज्यादा आवश्यक होती है। टोटल पादप के टोटल बॉडी का जो 0.1 परसेंटेज से ज्यादा तत्व पाए जाते हैं ना मिनरल्स, वो मैक्रोन्यूट्रिएंट होते हैं। और पादप के लिए आवश्यक न्यूट्रिएंट्स में से जो 0.1 परसेंटेज से कम है उनको कहा जाता है माइक्रोन्यूट्रिएंट। ठीक है, तो बोरोन जो है पुष्पन और कोशिका के विभाजन में मदद करता है, ये बिल्कुल सही है। Reduction of flowering and cell division, और ये प्रश्न जरूर आपके पेपर में आएगा क्योंकि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 17 के 17 पॉइंट पढ़ लेना आप, क्योंकि इनकेस ये क्वेश्चन आया मैच द फॉलोइंग, आपसे गलतियाँ होंगी। मॉलिब्डेनम भी मैक्रो नहीं है, माइक्रोन्यूट्रिएंट है। बोरोन भी माइक्रोन्यूट्रिएंट है, और ये भी, ये क्या करता है, ग्रोथ रेट को रोक देता है। मॉलिब्डेनम ग्रोथ को रोक देता है। तो पहला सही है, दूसरा सही है, लेकिन ये तीसरा वाला जो स्टेटमेंट है ये गलत है। तीसरा वाला गलत है। कौन सा? The edges of the leaves, जो पत्तियाँ होती हैं, पत्तियाँ, उनकी जो एजेस होती हैं, ये कॉर्नर किनारे, ये पीले पड़ने ये पीले पड़ने लगते हैं एजेस। ये फास्फोरस नहीं, पोटेशियम के कारण होता है, पोटेशियम। तो थर्ड वाला जो है वो बिल्कुल गलत है। तो यहाँ पर जो आंसर है वो तो क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा। कोई दिक्कत नहीं है, आप लोगों का गलत हुआ कोई दिक्कत नहीं, नो प्रॉब्लम एट ऑल। लेकिन क्वेश्चन आपको समझ में आया, वो पोटेशियम होगा। So A will be the correct answer. ठीक है, A will be the correct, कोई बात नहीं। अब हम लोग डिटेल में ज्ञान को पढ़ेंगे। ए सही है आंसर हिंदी इंग्लिश में। अब देख लीजिए काम की बातें, अब देख लीजिए काम की बातें, है ना। मैंने थोड़ी देर पहले आपको एक बहुत ही, मैंने थोड़ी देर पहले आपको एक बहुत शानदार बात बताई थी, याद आ रहा है क्या आपको? मैंने क्या बोला था? वो सभी जो 0.1 परसेंटेज तक हैं वो सभी हमारे, ये तो सबसे ज्यादा जरूरी है कार्बन नाइट्रोजन, कार्बन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, उसके बाद नाइट्रोजन, पोटेशियम, फास्फोरस और, और ये मतलब carbon, oxygen, hydrogen, nitrogen, potassium, phosphorus, magnesium और सल्फर, ये सभी मैक्रोन्यूट्रिएंट है जो 0.1 परसेंटेज या उससे ज्यादा है। जो 0.1 परसेंटेज से कम है ये सभी क्लोरीन से लेकर निकल तक ये सभी माइक्रोन्यूट्रिएंट है। कॉन्सेप्ट समझ लीजिए, कॉन्सेप्ट समझ लीजिए। Carbon, oxygen, hydrogen, nitrogen, potassium, phosphorus, magnesium और सल्फर, यहां तक के जो हैं एलिमेंट्स, और उनमें भी इन तीन को हटा दीजिए तो इसेंशियल ही है। ये जो है एक दो तीन चार पांच, ये ये जो है ये हमारे मैक्रो हैं, मैक्रो न्यूट्रिएंट। ये कहां से मिल रहे हैं, ये कहां से मिल रहे हैं? हाँ, स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। लो हट गया मैं, ठीक है। हम्म, अब सबके काम देख लीजिए। फोटोसिंथेसिस में कार्बन तो जरूरी है क्योंकि मेनली कार्बन से ही बड़ा बना होता है पादप। ऑक्सीजन रेस्पिरेशन के लिए जरूरी है। हाइड्रोजन जो है बायोकेमिकल रिएक्शन, जल में ऑस्मोटिक बैलेंस मतलब परासरण दाब के लिए जरूरी है। तीन चीजें याद। अब आई बात नाइट्रोजन की। वहां पर नाइट्रोजन समझ लीजिए आप, नाइट्रोजन चूंकि मैंने बताया था प्रोटीन को बनाने में नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है, यह बात मैंने एमिनो एसिड्स में नाइट्रोजन होता है एमाइड के रूप में, क्लोरोफिल में नाइट्रोजन और न्यूक्लिक एसिड में, तो इसलिए नाइट्रोजन जरूरी है। पोटेशियम क्या करता है, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि जो पोटेशियम है, जो पत्तियों के बाहर की जो लीव्स होती है उसको येलो कर देता है इसकी कमी से। तो जो कार्बोहाइड्रेट्स का ट्रांसलोकेशन और प्रोटीन को बनाने में पोटेशियम मदद करता है। इसी तरह से फास्फोरस जो है वो एनर्जी के ट्रांसफर में मदद करता है, है ना। मैग्नीशियम एंजाइम्स को एक्टिवेट करने में मदद करता है, मैग्नीशियम एंजाइम्स को एक्टिवेट करने में मदद करता है। हाँ बिल्कुल, इसरो की और डीआरडीओ की वेबसाइट्स हैं, हाँ ठीक है। और इधर आ, नहीं, देखो एक और चीज याद रखना, निकल, ये जरूर याद रखना, जो निकल है, जो बीज होते हैं उनको उगाने में, सीड्स के जर्मिनी जर्मिनेशन में निकल मदद करता है, ये थोड़ा बहुत याद रखना है आपको। मॉलिब्डेनम, देखो मॉलिब्डेनम तो मेरे हिसाब से ना आ, इसकी बजाय मैं आपको एक और स्लाइड दूंगा जो इस प्रकार से होगी, वो मेरे पास है नहीं अभी, तो जो कि आपको ये बता पाए कि एक्चुअल में प्लांट में क्या-क्या दिक्कतें आती हैं। तो अगला जो लेक्चर है ना उसकी शुरुआत मैं करूंगा कल। कल जब मेरा लेक्चर होगा, शायद 10 बजे ना भी हो, पता नहीं है, श्योर नहीं हो, तो मैं इसकी शुरुआत जब करूंगा, जब भी मैं आपको एमसीक्यूज करवाऊंगा तो मैं इस फॉर्मेट में आपको आंसर दूंगा। और इसकी पीडीएफ यदि आपको प्राप्त करनी है तो ये आपको यहां पर Rudra Sir अड्डा 247 पे मिल जाएगी, ठीक है, ओके, ठीक है। तो इसमें थोड़ी सी कुछ लैकिंग है क्योंकि इसमें क्या कमियां हैं वो नहीं पता चल रही हैं। मेन काम तो पता चल रहा है लेकिन कमियां पूछी जाती हैं। मैक्रो माइक्रो न्यूट्रिएंट सबको हम लोग देख लेंगे। तो उम्मीद करता हूं कि ये आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा। एक और बात जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये कि जल्दी से बता दीजिए कि आउट ऑफ 10 क्वेश्चंस आपका क्या स्कोर आया। जाने से पहले जब ये वीडियो एंड हो जरूर कमेंट करके बताना कमेंट करके बताना कैसा लगा वीडियो, दस में से कितने मार्क्स आए जल्दी से बता दीजिए, लाइक और शेयर कर दीजिए। और और यदि आप प्रॉपर तैयारी करना चाहते हैं तो super fast foundation batch start हो चुका है, बहुत से स्टूडेंट्स ने एडमिशन ले लिया है। आप लोग भी Y five eight three coupon code लगाकर लगभग आठ हज़ार सात सौ में कंप्लीट बैच में एनरोल हो सकते हैं, एट थाउजेंड सेवन हंड्रेड में Y five eight three coupon code लगाकर। यहां पर सुपर फास्ट फाउंडेशन बैच दो साल की वैलिडिटी के साथ में। जल्दी से बताइए स्कोर कितना रहा है आपका, tell me what is your score here. Thank you so much guys, thank you teacher ji, Radha बेटा धन्यवाद, रजनी, निर्मल दस में से आठ, दस में से आठ, दस में से आठ, अंशिका, I S dream दस में से नौ, क्लैपिंग फॉर यू गाइस, बहुत ही बढ़िया, clapping for you, good good. तो ये तो बहुत अच्छी बात है, दस में से आठ आ रहे हैं, दस में से नौ भी आ रहे हैं, तो बहुत बड़ी बात है। तो अच्छे क्वेश्चंस थे एक्चुअल में, तो लेवल ज्यादा रहेगा तो आसान नहीं होता इतना चीजों को करना। अब देखिए ये वो बैच है, ये Y five eight three coupon code लगा लेंगे ना तो ये आठ हज़ार सात सौ में मिल जाएगा। कॉल नंबर पे बात करके कल से फर्स्ट नवंबर से बैच स्टार्ट हो रहा है, दो साल की वैलिडिटी है। यहाँ पर ये पूरा कंप्लीट लेजेंडरी मापा है कि इसमें रॉब और परिणाम वगैरह सब मिल जाएंगे, और जब भी कभी आप लें तो इसमें ये तीनों अवेलेबल होंगे। और आप कल से स्टार्ट करना चाह रहे हैं बेसिक क्लासेस तो आपकी कल से ये पूरा कंप्लीट फाउंडेशन बैच है। ये ऑप्शनल्स है, Y five eight three coupon code लगा के ले लीजिएगा। और ये स्टेट पीसीएस में ले तो महापैक ही लेना। ऋचा के तीन गलत हुए, ठीक है। पूजा, अजय जाट, कोई बात नहीं, दस में से एक आया, कोई बात नहीं यार, डोंट वरी, आप सीखते चलिए, लगातार जुड़े रहिए बस। आदित्य कुमार बहुत बढ़िया, दस में से सात, ठीक है, बहुत बढ़िया, ठीक है। सुबह दस बजे की क्लास जरूर अटेंड कर लेना, सुबह दस बजे की क्लास जो है वो आपके लिए शानदार एक अनुभव होगा। और फाइनली बहुत सिंपल है, आप लोग अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन पर जाइए, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की एप्लीकेशन पर जाइए, coupon code Y five eight three का प्रयोग कर लीजिए। ये रहा अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की ऐप, है ना। और यहां पर ऐप को इंस्टॉल कर लेना एंड्रॉइड या एप्पल प्ले स्टोर से, यूपीएससी में जाना, UPSC CSE आईएएस में जाना, ये वो बैच है, ये आपके लिए ई बुक्स, टेस्ट सीरीज सब कुछ है। डेमो वीडियोस में आप लोग शुरुआत से मेरा डेमो वीडियोस मिल जाएंगे आपको। ये रहे, है ना, Rudra sir, Naveen sir, Deepesh sir का डेमो वीडियो है। आप बाय नाउ पर क्लिक करेंगे और कूपन कोड सीधा वाई फाइव एट थ्री। क्या बात, किसने भेजी चाय?
सही बोला था कभी का दूध नहीं था।
अरे हाँ, उस समय नहीं था दूध। हाँ थैंक यू यार, अरे मेरी जान, बहुत बढ़िया, थैंक यू. तुम्हारे एक्टिव लोग देखिए, चाय भी मिल गया, पानी भी मिल गया, ये तो अनएक्सपेक्टेड था, क्या बात है, मजा आ गया आज तो।
तो यहां पर आप लोग कूपन कोड Y583 का प्रयोग कर सकते हैं, Y583। कभी भी कोई दिक्कत है आप मेरे मेरे टेलीग्राम ग्रुप से भी आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। अप्लाई कर देंगे तो 9199 दिख रहा है, बट ऐप से ये ऐप से लेना तो 8700 में मिल जाएगा, ठीक है। और यदि आपको इसी तरह से Y583 coupon code लगाकर गाइज आप लोग ऑप्शनल के बैचेस को ले सकते हैं। ये वो ऑप्शनल बैचेस हैं जो भी आपको पसंद है, Y583 coupon code लगा दीजिएगा। और इसी तरह से स्टेट पीसीएस के जो बैचेस हैं उनमें महापैक में ही एनरोल करना, Y583 coupon code लगा लेना, तो बहुत ही अफोर्डेबल है, आप आसानी से इनको परचेस कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि उम्मीद करता हूं कि आपको सारी बातें अच्छे से समझ में आई होगी। जाते आते कमेंट जरूर करना, लाइक और शेयर वीडियो को जरूर कर देना। And God bless you all. आप सभी को धन्यवाद आपका।